हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ले चैनल, आज हमारे पास एक नया चेप्टर है, ट्रांस्पोर्डेशन प्रॉब्लम्स, तो इस चेप्टर में हमें करना क्या है, कि जो प्रोड्यूसर है, वो कॉस्ट फाइंड करता है, अपने प्रोडक्ट को वेरहाउस से मार्किट में डेल हैं, इसमें figure देखी क्या क्या given है हमारे पास, हमारे पास होगा destinations, जहां पर हमें अपने प्रोड़क्ट को डेलेवर करना है, तो market 1, market 2, market 3, कितनी ही भी market हो सकती है, फिर होते हैं हमारे पास sources, warehouse 1, warehouse 2, warehouse 3, warehouse 4, sources क्या है वहां से प्रोड़क्ट डेलेवर किया जाएगा, और market क हैं, जहां पर प्रोड़क्ट डेलेवर किया जाएगा, अब यह होती है हमारे पास supply, तो supply किसकी होगी वह, warehouses की, कि यह warehouses कितना कितना supply कर सकते हैं, फिर होगा हमारे पास देखे demand, कि इन markets की demand कितनी कितनी है, और यहां पर आपको कुछ data given होगा, matrix की form में, उसको हम कहेंगे cost matrix, तो यह तो हैं हमारी format transportation problem का, अब इसको solve करने के लिए हमारे पास तीन methods available है, तो देखें, methods देख लेते हैं जरा इसके, तो first method हमारे पास है, northwest corner rule, first method है, northwest corner rule, second one है, lowest cost entry method, method, इसको short में lowest cost method भी कहते हैं, और last में हमारे पास है, vogels approximation method, अब देखें क्योंकि हमारे पास तीन different methods available हैं, तो इन तीनों method से cost भी हमारी अलग अलग आएगी, तो अगर हम first वाले method से solve करते हैं, तो सबसे जादा cost first वाले method से आती है, उससे थोड़ी सी कम second method से, और lowest cost, सबसे कम cost आती है हमारी third वाले method से, जो है vogels approximation method, अब जो हम next class करेंगे, तो हहाँ से हम start करेंगे अपना first method, north west corner rule, अब आपको करना गया है, कि चैनल को subscribe कर ले, और notification को भी on रखें अपने, ताकि जैसे ही हम अपना first method start करेंगे, north west corner rule, तो वो आपका miss न हो, मिलते हैं आप से next class में, thanks for watching, करें, जो रखेंगे।